मुझे जाए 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 मुझे जाए क्यों? क्यों नालते लड़ाई उन्दी है लड़ाई से लड़ाई से लड़ेंगा? हाँ लड़ाऊंगा लेकर लड़ हाँ रखिया हाँ हजेविया सा रखिया तेरा रच्ता तक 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 किया तेरो अपया यखिया जागी पीर पुराणी भी कबराया सिर्वान के मांगनी तो तीनी चंदरा शिकीर हो गया आपे कैसे बताऊं तो मेरी अक्षियों के तारे मैं तो बारी वादी जाऊं राज दुनारे अलेकम नाज़ीन आप देख रहे हैं फिरोदा नियूस मैं ताहिर बुखारी प्रोग्राम द्रक्षा स्तारे के साथ आजिर हूँ आज हम जिस शक्सियत के बारे में बात करेंगे वो पाकिस्तानी फिल्मी सरत की पहली कामयाब हैरवन सौरन लता है सौरन लता एक आलीमी आफ़ता अदाकारा थी जनोंने बड़े वकार के साथ काम किया और उनकी तमाम फिल्में ब्लैक और वाइट थी वो गरसल ब्लैक और वाइट फिल्मों के तोर की हैरवन थी सौरन लता 20 संबर 1924 को रावल पिंडी के एक सिख गिराने में पैदा हुई उनके वालत सरकारी मुलाजम थे उनका तबादला रावल पिंडी से पहली हो गया पहली में उनोंने सीनियर कैमरेट यानी एफ़े पास किया उसके बाद उनके वालत की ट्रांसफर लखनाओ हो गई लखनाओ में उनोंने अपने वालत की अजाज़त के साथ लखनाओ अकैडमी आफ म्यूजिक एंड आर्स में दाखना लिया अभी वो जेरे तारिम थी किसान 1940 में उनके वालत का तबादला बंबई हो गया और वो लखनाओ के हॉस्टल में क्याम पजी दी संबाई से लखनाओ के सफर के दौरान उनकी मुलाकाद रैटकार रफीक रिजवी से हुई उन्होंने सौरन लटा को फिल्मों में काम करने की पेशकेश की लेकि उन्होंने इंकार कर दिया लेकिन हदैकार के इस्रार पर उन्होंने कहा अगर मेरे भाई रजामंद हो जाते हैं तो मैं काम करने को तयार हो उनका कहना था यह तछज़ू की बात है कि मुझे मालूम नहीं कि हदैकार ने मेरे भाई से क्या कहा तो रिजा मन्द हो गए इस तरह सौरन लता ने अपनी फिल्मी कैरियर का आगाज फिल्म आवाज से किया जो 1942 को नमाईश पजीर हुई इस फिल्म में उनके साथ वास्ती ने हीरो का किरदार अदा किया इसके बाद उन्हें दो नई फिल्मों में कास किया जिन में अशारा और तस्वीर शामल थी तस्वीर मौसिकार रशीद अत्रे की प्रोडेक्शन थी और इसके हदायत का लजम नकवी थे ताहम उनकी दूसरी फिल्म अशारा रिलीज हुई जिसमें उनके हीरो का किरदार पिर्फी राजकबूर ने अदा किया ये दोनों फिल्में उन्नीस सोतन तालीस में नमाईश के लिए पेश की गई इस फिल्म कहते का एम सादिकते और हीरो का किरदार करन दिवान ने अदा किया इस साल उनकी साथ फिल्में रिलीज हुई दीगर फिल्मों में उस पार, बड़ी बार, घर की शौबा, महराथी करना, रौनर्ट और सूरना भूमी शामिल 1945 में इनकी चार फिल्में रिलीज हुई इनमें चांग तारा, प्रीतमा, प्रीत और लेला मजनु शामिल है लेला मजनु में उनके हीरो नजीर थे जो उस जबाने के बड़े मशूर अदाकार फिल्मसाथ और हदाकार थे ये फिल्म उनकी जिन्दगी की एक खास फिल्म साबत हुई इस फिल्म की शूटिंग के दौरां दोनों में महबत हुई और शादी हो गई सौरल लता मुसल्मान हो गई और उनका नाम सहिदा बानो रखा गई सौरल लता और नजीर के चार बच्चे पैदा हुए एक बेटा असलर नजीर बेटी इफ़र इसमत और तल्लब जब दोनों की शादी हुई और उनकी अमर में 20 साल का फर्क था अदाकार नजीर की अमर 41 बर्स और सौरल लता की अमर 21 बर्सी 1946 में उनकी तार फिल्में रिलीज हुई इनमें वामिक अजरा, शाम सवेरा, मावाब किलाज और इनसाफ शामिल है 1947 में सौरल लता ने दो फिल्मा में अदाकारी के जोहर दिखाए इनमें एक फिल्म आपदा और दूसरी घरबार आपदा 1947 में नवाईश पजीर हुई ताहम घरबार की रिलीज 1948 में हुई सौरल लता ने क्याम पाकिस्तान से कब 1942 से लेकर 1947 तक 5 बरसों में 22 फिल्मों में हैरून के गिर्दार अदा की इन फिल्मों में उनके साथ अदाकार दिली पुमार, पिर्थवी राजवास्ती, मोती लाल, करन दिवान, नूर महमद चारली, नजीर और दूसरे अदाकारों ने काम किया क्याम पाकिस्तान के बाद नजीर एहमद खान और सौरल लता पाकिस्तान मुंत्किल हो गए नजीर ने क्याम पाकिस्तान से कबल अपना फिल्म साथ अदारा फ्रोग करके लाहूर में वसी जमीर खरीद ली थी इस हावाले से सौनल लता ने सीनियर फिल्मी सहाफी आजिद जबानी साथ को अफसील बताई जो अफ्त रोदा निगार में शाय हुई उनका कहना था कि जब हम मंबई से लहोर आए तो हमारे पास कुछ भी नहीं था यहां तक नजीर साथ में जो जगा खरीदी थी वो एक जंगल था हम वहां बिस्तर की बजाए चादर बिचा कर सोते थे और हमें खाना बारी मल्क भिजवाते थे बत्तर ना होने की वज़ा से हम अक्सर रोटी के ओपर सालर रखकर खाते हैं इन हालात में नजीर साथ मुझे कहते हैं कि मैं बहुत शर्मिंदा हूँ आपको इस हालत में लेकर आया हूँ जब फसादा खत्म हुए और अम्र काइम हुआ मैं बम्माई वापस गई और वहां फिल्मसादों से बकायाजात वसूल किये जो उसवर्ट देर लाख रुपए बने पिर हमने सामान खरीदा और फिल्मसादी का आवाज कर दो सौरल लता ने 1948 में पाकिसार में पहली फिल्म इश पंजाब में अदाकारी यह फिल्म उनकी आपनी प्रोडेक्शन थी यह फिल्म हीर रांजा की कहानी थी जिसका राम इश पंजाब रखा गया थी इस फिल्म के हीरो और डारेक्टर नजीर थी इस फिल्म की सतर फीसद शूटिंग हो चुकी थी लेकिन मुख्तलिफ वजुहात की बनापर रिलीज ना हो सके रहा जाता है कि इसका नेग्टिव खराब हो गया था जिसकी वज़ा से फिल्म कम्प्लीर ना हो सकी एक वज़ा ये भी बताई जाती है कि उस जमाने के मशूर अधाकार बली की फिल्म हीर रांजा और एर कारदान की दिल लगी बनकर सामने आ चुकी थी वो दोलों फिल्में भी हीर रांजा की कहानी थी हदाकार नजीर ने इस वज़ा से उस फिल्म को रोग कर दूसरी फिल्म शुरू कर दी जिसका नाम सचाई रखा गया तो सौरल लता की पहली फिल्म सचाई 21 जूम 1949 को नवाईश पजीर हुए आहम ये फिल्म कामयाबी से हम किनार ना हो से इसके बाद हदाकार नजीर ने फेरे के नाम से फिल्म बनाने का फैसला किया फेरे पाकिस्तानी फिल्मी सरत की पहली कामयाब फिल्म थी ये फिल्म पंजाबी फिल्म थी इससे कब सौरल लता तमाम उर्दू फिल्मों में काम कर चुकी थी दिल्चस्प बात ये है कि सोरन लता गो के एक सिक घराने में पैदा हुई लेकर उनके स्कूल और कालिज का जमाना नहली और लखनाओ में घुजरा इसलिए वो पंजाबी जमान बोलना नहीं जानती थी ये पाकिस्टानी फिल्मी सर्थ की पहली फिल्म थी जिसने सिल्वर जूबली मनाई इस तरह सोरन लता पाकिस्टानी फिल्मी सर्थ की पहली कामजाब कीरों है इस फिल्म के गीत बहुत मकबूल हुए तो आज भी जबान जदे आम है गानों की दुने बाबा जीये चिश्टी ने तकली की और इसके गीत गुलुकारा मुनवर सुल्ताना और अनायत हुसैन भटी ने गाए उनके गीत मैनूर अबदी सो तेरनल प्यार हो गया वे चलना सची मुची और अखिया लामीना ते फिर पश्तामीना बहुत मशूर हुए और अनायत सैन भटी ने फिल्मी कैरियर का आगाज भी इसी फिल्म से बतौर गुलुकार किया 1950 में सौरन लता की दो फिल्मे नवाइश के लिए पेश की गई इनमें लारे और अनोखी दास्तान शामिल 1952 में इनकी फिल्म धीगी पलके और 1953 में इनकी फिल्म शहरी बाबू रिलीस हुई 1955 में सौरन लता की तीन फिल्में रमाइश पजीर हुई जिन में खातून, नौकर और हीर शामिल है इनकी फिल्म में अधाकार और गुलुकार अनेच सह्म बटी ने पहली दफ़ा अधाकारी के जोहर दिखाए और इसका एक गीत असजान के मीट लई रखवे बहुत मकबूल हुआ होरल लता एक इंटर्वी में बनाती है जब ये फिल्म का आगाज हुआ उस वक्त नजीर अधाकारी को खेर बात कह दिया था उन्हें हीरो की तलाश थी और कोई मौदू हीरो नहीं मिल रहा फिल्म की आपनिंग में अनायत हुसाइम बटी भी वहां आए जजीर सहब ने उन्हें वहीं देखकर फैसला किया कि इन्हें फिल्म में हीरो कास्ट किया जाए इन तमाम फिल्मों में उन्हें हैरोन के किर्दार अदा की इसके बाद वो दो फिल्मों में बतौर करेक्टर एक्टरिस चलवादर हुए जिन में 1966 में फिल्म सवाल रिलीज हुई और 1971 में उनकी फिल्म दुनिया नामाने रिलीज हुई जो उनके कैरियर की आखरी फिल्म इसके बाद उन्होंने फिल्म अन्डेस्टरी को खेर बाद कह दिया पाकिस्तार में उन्होंने बतौर हैरवन अदाकार नजीर, संतोष, घरपन, हभीब, अनेट, संब, भट्टी और मसूद के साथ अदाकारी के जोहर दिखा हुआ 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 है हुआ है